हेलो गाइस, पिछले लेक्चर में हमने ITK का फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया था, जिन जिसमें हमने itk kya hota h वो देखा था, उसका ऑब्जेक्टिव और कुछ ITKs पढ़े थे जो कि हम एग्रीकल्चर में यूज़ करते हैं। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे ITKs used in fishery. ठीक है, फिशरीज में जो ITK यूज़ किया जाता है। अगर आपको नोट्स चाहिए ITK का तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और आपको वहाँ पे ये नोट्स अवेलेबल होगा। ठीक है, तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें हम ITK पढ़ेंगे फिशरीज़ में। ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने एग्रीकल्चर का ITK पढ़ लिया था, आज हम फिशरीज़ का पढ़ेंगे। ठीक है, तो indigenous technical knowledge in fisheries. अब देखते हैं कि फिशरीज़ में कौन-कौन सा ITK यूज़ किया जाता है। तो पहला ITK है फिशरीज़ का, apply cow dung to feed the fish. ठीक है, जैसे कि फिश के लिए खाने के लिए हम तो उसके दाने देते हैं, लेकिन हम काउडंग को भी दे सकते हैं जिसको फिश जो है वो खाती है। ठीक है, तो फिश के लिए हम काउडंग एज अ फीड को दे सकते हैं। Applying oil cakes in the pond to feed the feed to fish. ठीक है, ऑयल केक्स का यूज़ कर सकते हैं फिश के फीड, फीड्स के लिए। अप्लाइंग राइस कुरा, rice husk in the pond. ठीक है, राइस का हस्क भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, पॉन्ड में। Applying lime in the pond to clean the unclean water. ठीक है, लाइम का यूज़ किया जाता है पॉन्ड में ताकि जो हमारा जो गंदा पानी है उसको क्लीन किया जा सके। अनक्लीन वाटर को क्लीन करने के लिए लाइम का यूज़ किया जाता है। ठीक है, using banana leaves in the pond to feed grass carp. ठीक है, ग्रास कार्प जो मछली होती है, ठीक है, जो कि हमारा क्लीन वाटर में ग्रो किया जाता है जिनको, ठीक है, उन उसमें क्या किया जाता है ना, बनाना लीव्स को डाला जाता है ताकि वो उसको फीड कर सके। ग्रास कार्प जो है वो बनाना लीव्स को, लीव्स मतलब बनाना के पत्ते को खाती है। ठीक है, तो बनाना लीव्स दिया जाता है, पॉन्ड में डाला जाता है, ठीक है, ताकि ग्रास कार्प जो है वो फीड कर सके। नेक्स्ट जो ITK है that is used in livestock. ठीक है, लाइव स्टॉक का ITK हम पढ़ने वाले हैं। तो पहला ITK है feeding garlic mixed cow dung to chickens to control Ranikhet disease. ठीक है, जो गार्लिक होता है ना, गार्लिक को हम काउडंग के साथ मिक्स करके चिकन्स को देते हैं ताकि उन, उन, उनको रानीखेत डिजीज़ से कंट्रोल किया जा सके। I hope Ranikhet disease आपने पढ़ा होगा, ये हमारा एनिमल हस्बेंड्री का पार्ट है। ठीक है, तो रानीखेत डिजीज़ में होता क्या है ना कि जो हमारा पोल्ट्री जो होती है उनमें मॉर्टेलिटी रेट जो होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, मतलब जो जब वो बर्थ देती है ना तो उनके जो चिकन्स होते हैं या फिर जो उनके चूजे जो होते हैं वो हमारा वो डेथ कर जाते हैं। ठीक है, तो मॉर्टेलिटी रेट बहुत बढ़ जाता है, उसी डिजीज़ को बोला जाता है रानीखेत। ठीक है, और उनको कंट्रोल करने के लिए उनको गार्लिक को काउडंग में मिक्स कर कर मिक्स करके खाने के लिए उनको दिया जाता है। ठीक है, feeding बर्थ कंट्रोलिंग टैबलेट, देखा बर्थ को कंट्रोल करने के लिए टैबलेट भी दिया जाता है उन लोगों को जिनको हम जिन, जिसको हम माया टैबलेट बोलते हैं, ठीक है। ये चिकन्स को दिया जाता है ताकि हम रानीखेत डिजीज़ को कंट्रोल कर सकें, और रानीखेत डिजीज़ को हम न्यू कैस्टल डिजीज़ भी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हमारा क्वेश्चन आता है, इससे हमारा एनिमल हस्बेंड्री में भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। और ये हमारा ITK भी है, बहुत इंपॉर्टेंट ITK है, ठीक है। तो माया टैबलेट उन, उनको दिया जाता है पोल्ट्रीज को, ठीक है, ताकि उनको रानीखेत डिजीज से कंट्रोल किया जा सके। नेक्स्ट ITK है feeding rice mixed with K M N O four, ठीक है। राइस को हम मिक्स करते हैं के एम एन ओ फोर के साथ और फिर चिकन को देते हैं ताकि हम कंट्रोल कर सकें क्योर पॉल कोलरा से, ठीक है। क्योर पॉल कोलरा डिजीज़ से हम कंट्रोल कर सकें पोल्ट्रीज को, ठीक है, चिकन्स को, ठीक है। और उसमें क्या करते हैं, राइस को हम के एम एन ओ फोर के साथ मिक्स करके देते हैं उनको। Feeding the flesh of molasses to molasses to, to duck for rapid growth, ठीक है। Feeding the flesh of molasses, molasses के जो फ्लैश होते हैं ना उनको हम देते हैं डक को खाने के लिए ताकि उनका ग्रोथ जो है वो रैपिड हो सके, जल्दी ग्रोथ करवाने के लिए मोलासेस का फ्लैश दिया जाता है, ठीक है। Feeding the thorny amaranthus grass to livestock for improving lactation, ठीक है। लैक्टेशन को इम्प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, थॉर्नी एमरेंथस ग्रास जो साग होता है ना, उस, उस वो जो साग होता है जिस उसमें जब थॉर्न आ जाता है उसको हम कट करके लाइव स्टॉक को देते हैं, उससे उनका लैक्टेशन जो है वो इम्प्रूव, दूध देने का जो पीरियड होता है वो इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो ये हम फीडिंग देते हैं लाइव स्टॉक को। तो ये था हमारा लाइव स्टॉक का ITK, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इम्पोर्टेंस और लिमिटेशंस बात करेंगे ITK का। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.